नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। महाराष्ट्र में इस वक्त सियासी घमासान मचा हुआ है और इस सियासी घमासान के बीच महाविकास अघाड़ी लगातार जो है एक एक बयानबाजी कर रही है। इसी बीच महाविकास अघाड़ी में शामिल दलों ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री eknath shinde पर एक बार फिर निशाना साधा है और उनके चीफ जस्टिस यूयू ललित के साथ मंच साझा करने पर सवाल उठाए हैं। विपक्ष ने ऐसे समय में दोनों के मंच साझा करने पर आपत्ति जताई जब uddhav thackeray के नेतृत्व वाली शिवसेना और शिंदे गुट की याचिकाओं पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। शिवसेना और कांग्रेस के साथ एमवीए में शामिल राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की प्रदेश इकाई अध्यक्ष जयंत पाटिल ने ट्वीट किया कि सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ एकनाथ शिंदे सरकार की वैधता को चुनौती देने के एक गंभीर मामले पर सुनवाई कर रही है। ऐसे में शिंदे का भारत के प्रधान न्यायाधीश के साथ मंच साझा करना अनुचित है, ये प्रोटोकॉल के अनुरूप नहीं है। सीजेआई ललित को शनिवार को मुंबई में एक कार्यक्रम में सम्मानित किया गया, जहां केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू भी मौजूद थे। कार्यक्रम में मौजूद रहे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शिंदे ने कहा कि वो राज्य के लिए गर्व का पल है क्योंकि इसका बेटा भारत का प्रधान न्यायाधीश बना। कांग्रेस प्रवक्ता सचिन सावंत ने शनिवार के कार्यक्रम की तस्वीरें साझा करते हुए ट्वीट किया, ऐसे समय में जब माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा शिंदे फडणवीस सरकार की वैधता की जांच कर रहा है और न केवल वर्तमान राज्य सरकार बल्कि इसका नेतृत्व करने वाले व्यक्ति को भी अयोग्य घोषित किया जा रहा है, तो इस तरह मंच साझा करना ठीक नहीं है। शिवसेना प्रवक्ता अरविंद सावंत ने दावा किया कि इन दिनों नियम और कानून के मुताबिक कुछ नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा कि यही कारण है कि हम कहते हैं कि लोकतंत्र खतरे में है। गौरतलब है कि इस साल जून में शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना में बगावत हुई थी, जिसके चलते ठाकरे की अगुवाई वाली एमवीए सरकार गिर गई थी। इसके बाद 30 जून को शिंदे ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, जबकि फडणवीस उप मुख्यमंत्री बने थे। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में शिवसेना और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के गुटों की ओर से दायर याचिकाओं को पांच न्यायाधीशों की पीठ के पास भेज दिया। इन याचिकाओं में दल बदल, विलय और अयोग्यता से संबंधित कई संवैधानिक प्रश्न उठाए गए थे। लेकिन इस बीच में लगातार uddhav thackeray की टीम जो है वो शिंदे टीम के ऊपर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। एकनाथ शिंदे पूरी कोशिश कर रहे हैं कि शिवसेना की कमान वो अपने हाथ में लेकर के आगे बढ़े, लेकिन बावजूद इसके जहां पर uddhav thackeray के पास बहुमत का आंकड़ा नहीं है, उसके बावजूद भी वो यहाँ पर करारी पलटवार जो है वो करते हुए नजर आ रही हैं। एक के बाद एक झटका जो है वो शिंदे गुट को यहाँ मिलता हुआ नजर आ रहा है। और इसी बीच में एक और बड़ा बयान uddhav thackeray गुट की तरफ से आना और वहां पर जो है सवाल उठाना अब शिंदे सरकार के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया और शिंदे की कुर्सी भी जाने का अब डर जो है वो और बढ़ गया। आप लोगों को क्या लगता है, क्या ये मिली भगत के द्वारा जो है ये सरकार चलाई जाएगी या फिर सच में अंत में अगर केस जो है वो पूरे सौ प्रतिशत रूप से सही तरीके से अगर जांच के द्वारा की जाएगी तो क्या यहाँ पर uddhav thackeray की बड़ी जीत हो सकती है? आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए SPN9news।